एक ऐसे इंसान का निर्माण हो जो केवल बुद्धि के आधार पे अपने आप पर गौर ना करे, उसी तरह से वह ये यह देख पाए कि निर्माण का काम श्रम के बगैर नहीं हो सकता है, इसीलिए श्रम करने वालों को भी उसमें बराबरी का मौका होना चाहिए। और चूंकि हम समाज में रहते हैं और समाज के बगैर हम जी नहीं सकते, तो समाज के साथ का व्यक्ति का संबंध भी बहुत ही कॉम्प्लीमेंट्री होना चाहिए। वो व्यक्ति विरुद्ध समाज, इस तरह का कोई रिश्ता नहीं होना चाहिए। इसीलिए वे कहते हैं कि ऐसे शिक्षा का प्रारूप जिसमें हेड हार्ट एंड हैंड, दिल दिमाग और शरीर, इसकी एकरूपता और इसमें एक ठीक बैलेंस बना हुई बनी हुई शिक्षा अगर हम देते हैं तो हम अलग तरह के एक अहिंसक समाज की रचना कर सकेंगे। आज के वक्त में कॉग्निटिव साइंस के क्षेत्र में ब्रेन किस तरह से सीखता है इस संदर्भ में, और आज के जो सामाजिक प्रश्न हैं उन सभी संदर्भों में मैं ऐसे देखती हूँ कि Nai Talim बहुत ही अपडेटेड एक शिक्षा का विचार है।